दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Mains Education में। आज के इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे रस प्रकरण के 15 मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि व्यापम की एग्ज़ाम में पूछे जाने की 100% संभावना है। दोस्तों MPSI and all Vyapam exams में जो हिंदी पूछी जाती है वो सामान्य हिंदी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बता रहे हैं। और हमारा ये मॉक जो टेस्ट है वो है दोस्तों छठा मॉक टेस्ट। इसमें 15 मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन को हमने शामिल किया है जो कि एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन हैं। रस प्रकरण के पूरे क्वेश्चन हैं जो अति महत्वपूर्ण हैं। आइए हम जानते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला जो क्वेश्चन है दोस्तों वो है, कौन हो तुम वसंत के दूत। क्या लिखा हुआ है, ध्यान दें। कौन हो तुम वसंत के दूत, विरस पतझड़ में अति सुकुमार, घन तिमिर में चपला की रेख, तपन में शीतल मंद बयार। यहाँ ध्यान रखें आप सभी, कौन हो तुम वसंत के दूत इस विरस पतझड़ में, ठीक है, अति सुकुमार, घन तिमिर चपला की रेख, तपन में शीतल मंद बयार। इसमें कौन सा रस है? तो दोस्तों यहाँ पर ध्यान रखना है आपको कि इसमें संयोग श्रृंगार रस है, क्योंकि इसमें संयोग का वर्णन है, इसलिए हम कह सकते हैं कि यहाँ पर संयोग श्रृंगार रस है। इसके बाद में अगला क्वेश्चन है, जब दहक उठा सीमांत पुकारा माने शीश चढ़ाने को, नौजवां लहू तब तड़प उठा हंसते हंसते बलि जाने को। क्वेश्चन आप ध्यानपूर्वक सुने। जब दहक उठा सीमांत पुकारा माने शीश चढ़ाने को, मतलब कि यहाँ पर कैसी बात हो रही है, वीरतापूर्वक बात हो रही है। नौजवां लहू तब तड़प उठा हंसते हंसते बलि जाने को, तो इसमें कौन सा रस है? तो आप बताएंगे कि इसमें वीर रस है, क्योंकि जहाँ पर वीरतापूर्ण कार्यों का वर्णन किया जाए वहाँ पर वीर रस होता है। इसके बाद में अगला क्वेश्चन है हमारा, ऐसे बेहाल बेवाइन सो पुनि कंटक जाल पड़े पग जोए, हाय सखा दुख पाए महा तुम आए इते न किते दिन खोए। देखी सुदामा की दीन दशा करुणा करके करुणा निधि रोए, पानी परात को हाथ छुयो नहीं नैनन के जल सो पग धोए। सुदामा की जो दीन दशा है उसको देखकर भगवान जो कृष्ण है वो करुणा करके रोए थे, ठीक है, और पानी परात को हाथ छुए नैनन के जल से पग धोए। तो इसमें कौन सा वीर है? तो आपको याद रखना इसमें है दयावीर। तो ऑप्शन नंबर 4 हमारा इसमें करेक्ट होगा, क्योंकि भगवान कृष्ण ने सुदामा के ऊपर दया करी थी, तो हम कह सकते हैं कि वो दयावीर है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिर घोट मोट चुटिया थी लहराती, थी तोंद लटक कर घुटनों को छू जाती, जब मटक मटक कर चले हंसी थी भारी, हो गए देख कर लोट पोट नर नारी। अब इस काव्य को पढ़कर हमें हास्य उत्पन्न हो रहा है, मतलब कि हमारे को हंसी आ रही है, तो हम कह सकते हैं कि इसमें हास्य रस है। जहाँ पर किसी भी काव्य को पढ़कर, सुनकर, देखकर हमें हंसी आ जाए तो वहाँ पर हास्य रस होता है। हास्य रस के स्थायी भाव है हास। इसके बाद में अगला क्वेश्चन है, कहत नटत रीजत खिजत, कहत नटत रीजत खिजत, मिलत खिलत लजियात, भरे भोन में करत हैं नैनन ही सो बात। कहत नटत रीझत और खिजत, मिलत खिलत लज्जात, इसमें कौन सा रस है? तो इसके आंसर में आपको बताना है कि इसमें भी संयोग श्रृंगार है, ठीक है, क्योंकि जहाँ पर नायक और नायिका के मिलन या विरह का वर्णन किया जाता है वहाँ पर संयोग श्रृंगार रस होता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, राम को रूप निहारती जानकी, कंकन के नग की परछाई, याते सभी सुधि भूली रही, कर टेकी रही पल टारती नहीं। इसमें कौन सा रस है? तो राम को रूप निहारती जानकी मतलब माता सीता, कंकन के नग की परछाई, याते सभी सुधि भूल गई मतलब सारी सुधि भूल गई, कर टेकी रही पल टारती नहीं मतलब कि उनको टकटकी बांधकर देखने लगी। तो इसमें कौन सा रस है? तो आप बताएंगे इसमें है संयोग श्रृंगार, ठीक है। श्रृंगार रस के दो पार्ट हैं, संयोग श्रृंगार और वियोग श्रृंगार। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सेकंड, संयोग श्रृंगार। अब इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मैया में तो चंद्र खिलौना ले हो। जो भगवान कृष्ण है, भगवान राम है, वो बचपन में अपनी माता से क्या कहते हैं कि मैया मुझे तो चंद्र खिलौना ही चाहिए, ठीक है। तो इसमें माँ और पुत्र के प्रेम का वर्णन झलकता है, तो हम कह सकते हैं कि इसमें वात्सल्य रस है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा इसमें करेक्ट होगा। इसके बाद में अगला क्वेश्चन है, जसोदा हरि पालने झुलावे, हलरावे दुलरावे मलहावे, जोई सोई कछु गावे, मेरे लाल को आओ निंदरिया, काहे न आनी सुहावे। इसमें कौन सा रस है? तो आप बताएंगे कि इसमें वात्सल्य रस है, क्योंकि जहाँ पर माँ और पुत्र के निर्मल प्रेम का वर्णन होता है वहाँ पर वात्सल्य रस की निष्पत्ति होती है। तो जशोदा हरि पालने झुलावे, हलरावे दुलरावे मलहावे, जोई सोई कछु गावे, मेरे लाल को आओ निंदरिया, काहे ना आनी सुहावे। तो इसमें वात्सल्य रस है।
अगले क्वेश्चन की बात की जाए, एक और अजगर लखी एक और मृगराय, विकल बटोही बीच ही परियो मूर्छा खाए। दोस्तों यहाँ पर ध्यान रखना है कि एक और तो अजगर है और एक और मृगराय। विकल बटोही, बटोही होता है जो किसी भी रास्ते से जाता है, ठीक है। विकल बटोही बीच ही परियो मूर्छा खाए, बटोही मतलब होता है राहगीर, ठीक है, ये भी ध्यान रखना है। तो एक और अजगर को देखकर और एक और मृग को देखकर क्या हो जाता है, ठीक है, एक और शेर को देखकर क्या होता है, वो घबरा जाता है और परियो मूर्छा खाए और मूर्छा खा के गिर पड़ता है। तो इसमें कौन से रस की निष्पत्ति होती है? तो इसका करेक्ट आंसर है भयानक रस, ठीक है, ऑप्शन नंबर थ्री हमारा इसमें करेक्ट होगा। इसके बाद में अगले क्वेश्चन की बात की जाए, सिर पर बैठो काग आंख दो खात निकारत, सिर पर बैठो काग आंख दो खात निकारत, खींचत जिवही श्यार अति ही आनंद उर्धारत। तो इसको जब हम पढ़ते हैं तो हमारे मन में एक घृणा का भाव उत्पन्न होता है और जहाँ पर घृणा का भाव उत्पन्न हो, ऐसी स्थिति जब आती है तो वहाँ पर विभत्स रस होता है, ठीक है। कौन सा रस होता है? विभत्स रस। तो इसका जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वो भी होगा हमारा विभत्स रस। आप बताएंगे इसमें ऑप्शन नंबर सेकंड, ठीक है, ऑप्शन नंबर सेकंड हमारा इसमें करेक्ट है। और ऑप्शन आप अच्छे से याद रखें, ठीक है, क्योंकि कई बार जो विभत्स रस है इसका स्थायी भाव भी पूछा जाता है। तो स्थायी भाव आप ऑप्शन देखते ही समझ जाएं कि विभत्स, विभत्स का घृणा, ठीक है, या जुगुप्सा। तो सिर पर बैठो काग आंख दो खात निकारत, खींचत जीवई श्यार अति आनंद उदधारत में विभत्स रस है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए, वीर तुम बड़े चलो धीर तुम बड़े चलो, सामने पहाड़ हो कि सिंह की दहाड़ हो, तुम कभी रुको नहीं तुम कभी झुको नहीं। इसमें कौन सा रस है? वीर तुम बड़े चलो मतलब कि वीरतापूर्वक कार्यों का जहाँ पर वर्णन हो वहाँ पर हमारा वीर रस होता है, क्योंकि वीर रस का जो स्थायी भाव है वो है उत्साह। क्या है वीर रस का स्थायी भाव? तो आप बताएंगे उत्साह। जहाँ पर उत्साहपूर्वक कृत्यों का वर्णन हो, उत्साहपूर्वक कार्यों का वर्णन हो, वहाँ पर वीर रस की निष्पत्ति होती है। तो इसमें वीर तुम बड़े चलो धीर तुम बड़े चलो, सामने पहाड़ हो सिंह की दहाड़ हो, तुम कभी रुको नहीं तुम कभी झुको नहीं, तो इसमें वीर रस है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए, कहूँ धूम उठत, कहूँ धूम उठत बरत कतऊ है चिता, कहूँ होत रोर कहूँ अर्थी धरी अहे, कहूँ हाड़ परो कहूँ अद जरो अद जरो मांस, कहूँ गीध भीर मांस नोचत अरिया है। अब इसको पहले समझे आप अच्छे से। कहूँ धूम उठत कहूँ बरत कतऊ है चिता, कहीं तो धुआं उठ रही है, ठीक है, मतलब कि अग्नि की ज्वाला, कहीं पर चिता उठ रही है, ठीक है, अग्नि की ज्वाला। कहूँ हो तो रोर, कहीं कोई रो रहा है। कहूँ अर्थी धरी अहे, कहीं पर अर्थी रखी है। कहूँ हाड़ परो, कहीं पर हड्डियाँ गिरी हुई है। कहूँ जरो अध जरो मांस, और कहीं पर जलिया अध जला मांस पड़ा है। कहूँ गिद्ध भीर मांस नोचत अरी है, और वहाँ पर कहीं पर जो गिद्ध है वो क्या कर रहे हैं, मांस नोचत, मतलब मांस नोच कर खा रहे हैं। तो इस को हम पढ़कर क्या समझते हैं कि यहाँ पर घृणित कार्य हो रहा है, मतलब कि घृणा का भाव उत्पन्न हो रहा है हमारे मन में। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर कौन सा रस है, जहाँ पर घृणित कार्यों, ठीक है, विभत्स रस आएगा इसमें। जहाँ पर घृणित कार्यों का वर्णन हो, कृत्यों का वर्णन हो, वहाँ पर विभत्स रस होता है, क्योंकि जुगुप्सा या घृणा विभत्स रस का स्थायी भाव है, जो कि मैंने अभी आपको बताया था। तो कहूँ धूम उठत बरत कतहूँ है चिता, कहूँ होत रोर, कहूँ अर्थी दरिया है, कहूँ हाड़ परो, कहूँ जरो अध जरो मांस, कहूँ गीत भीर मांस नोचत अरिया है में विभत्स रस है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। मेरो तो गिरधर गोपाल दूसरो ना कोई, जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई। ठीक है, मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरो ना कोई, जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई। तो इसमें कौन सा रस है? तो आप बताएंगे इसमें श्रृंगार रस है। कौन सा रस है? श्रृंगार रस है। और श्रृंगार रस का भी इसमें एक भाग है, तो वो कौन सा है? तो आप बताएंगे कि संयोग श्रृंगार है। ठीक है, कौन सा श्रृंगार है? तो संयोग श्रृंगार है। ठीक है, आपको ध्यान रखना है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। अब अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। घंटा भर आलाप राग में माता, देखें, घंटा भर आलाप राग में मारा गोता, धीरे धीरे खिसक चुके थे सारे श्रोता। मतलब कि किसी ने ऐसा गायक ढूंढ के लाए कि उसने घंटा भर तो आलाप लगाने में ही निकाल दिया, ठीक है, और ऐसा राग का गोता मारा, धीरे धीरे खिसक चुके थे सारे श्रोता, कि सारे जो श्रोता है सुनने वाले वो धीरे धीरे खिसक लिए गए। ये तो घंटे भर तो राग लगा रहा है। तो इसको पढ़कर हमारे मन में क्या होती है, हंसी उत्पन्न होती है। तो हम कह सकते हैं कि इसमें हास्य रस है। इसके बाद में अगले क्वेश्चन की बात की जाए, खद्दर कुर्ता भभकतो नेता जैसी चाल, यही वानक मो मन बसो सदा बिहारी लाल। कुर्ता कैसा? खद्दड़, भभकता और चाल कैसी? नेता जैसी। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर हास्य रस है, क्योंकि जहाँ पर ऐसे कृत्य हो कि हमें हंसी आ जाए तो वहाँ पर हास्य रस होता है, ये आपको ध्यान रखना है। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आज का जो वीडियो है आपको ज़रूर पसंद आया होगा, क्योंकि इसमें हमने रस प्रकरण का दूसरा पार्ट आपको बताया है। तो ये छठा हमारा मॉक टेस्ट है जिसमें पंद्रह मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज हमने इसमें शामिल किए हैं, जो कि सारे रसों से संबंधित थे। Thanks for watching.